सुप्रभातम, नमो नमः। हम पाठ शुरू करने से पहले एक जो नीति श्लोक है उसके बारे में पढ़ लेते हैं कि व्यायाम हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण है, यानी एक्सरसाइज हमारे जीवन में कितनी महत्वपूर्ण है उसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। व्यायाम लभते स्वास्थ्यम दीर्घायुष्य बलम सुखम आरोग्यम परमं भाग्यम स्वास्थ्यम सर्वार्थ साधनम। अर्थ एक बार श्लोक को देखेंगे। व्यायामात् लभते स्वास्थ्यम दीर्घायुष्य बलम सुखम आरोग्यम परमं भाग्यम स्वास्थ्य सर्वार्थ साधनम। अर्थात व्यायाम से स्वास्थ्य, लंबी आयु और बल और सुख की प्राप्ति होती है। यानी व्यायाम से हमें अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है, लंबी आयु प्राप्त होती है, शरीर ताकतवर बनता है और हम, हमें सुख की प्राप्ति होती है। निरोगी रहना परम भाग्य, यानी हमारे शरीर में कोई बीमारी नहीं हो, यह हमारा परम सौभाग्य होता है, परम सौभाग्य की बात होती है। और स्वास्थ्य से अन्य सभी कार्य सिद्ध होते हैं, यानी व्यक्ति का मनुष्य, व्यक्ति का स्वास्थ्य ठीक है तो वह सभी कार्य सिद्ध कर सकता है। इसलिए कहा गया है कि पहला सुख निरोगी काया, यानी हर व्यक्ति का पहला सुख क्या होता है, उसका स्वास्थ्य, उसका शरीर स्वस्थ रहना चाहिए, तभी वह उस अन्य दूसरे काम कर पाता है। हमारा जो टॉपिक है वह आज का है पाठ चौदह कर्म कारक। पाठ चौदह कर्म कारक। सबसे पहले हम देखते हैं कर्म किसे कहते हैं, कर्म क्या होता है। तो वाक्य में जिस व्यक्ति या वस्तु पर क्रिया का फल पड़ता है कर्म कहलाता है। यानी व्यक्ति जो भी या कर्ता के द्वारा क्रिया करने पर जो कार्य संपन्न हो वही कर्म होता है। यानी किसे कहेंगे वर्क, व्यक्ति जो भी काम करता है, जो भी क्रिया करता है, उस क्रिया के द्वारा जो काम पूरा होता है, जो काम संपन्न होता है, हम उसको कर्म, उस, हम उस कर्म को, हम उस कार्य को कर्म कहते हैं। या अपनी क्रिया के माध्यम से व्यक्ति जो काम संपन्न करे, यानी व्यक्ति करे, वही कर्म कहलाएगा। अब कारक क्या होते हैं? तो क्रिया से संबंध रखने वाले संज्ञा और सर्वनाम कारक होते हैं। यानी क्रिया से जिस भी संज्ञा या सर्वनाम का संबंध होगा वही कारक कहलाएगा। अर्थात वाक्य में जिन संज्ञाओं और सर्वनामों का संबंध क्रिया से होता है उन्हें कारक कहते हैं। अर्थात वाक्य में जिस भी, जिस भी क्रिया का, जिस भी क्रिया से संज्ञा या सर्वनाम का संबंध होता है वह कारक कहलाता है। वाक्य में जिस भी वस्तु से क्रिया का सीधा या प्रत्यक्ष संबंध हो, वाक्य में जिस भी वस्तु से क्रिया का सीधा प्रत्यक्ष संबंध होता है कारक कहलाता है। जैसे बालकः पुस्तकम पठति, बालकः पुस्तकम पठति। अब यह बालक का संबंध और पुस्तक का संबंध पढ़ने वाली क्रिया से है। बालक का संबंध और पुस्तक का संबंध इस पठती क्रिया से है, अर्थात बालक और बालक और पुस्तक दोनों में कारक हुआ। दोनों में ही कारक है, क्योंकि ये दोनों का संबंध इस क्रिया से है। बालक क्या कर रहा है? पढ़ रहा है। क्या पढ़ रहा है? वह पुस्तक पढ़ रहा है। तो दोनों बालक का संबंध और पुस्तक का संबंध, दोनों का संबंध इस पठती क्रिया से है। पठती क्रिया से होने के कारण बालक और पुस्तक दोनों में कारक है, यानी यहाँ पर कारक है। इसमें पठती क्रिया से संबंध रखने से बालक और पुस्तक कारक है। या पढ़ने का काम कौन कर रहा है? बालक कर रहा है, ठीक है। और क्या कर क्या कर, क्या पढ़ रहा है? वह पुस्तक पढ़ रहा है, यानी दोनों का संबंध इस क्रिया से हो गया है, इसलिए यहाँ पर बालक और पुस्तक दोनों में कारक है। अब कर्म कारक में कौन सी विभक्ति का प्रयोग होता है? तो कर्म कारक में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। कर्म कारक में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। संस्कृत में कारक छह प्रकार के होते हैं। संस्कृत में कारक छह प्रकार के होते हैं। पहला कर्ता कारक, दूसरा कर्म कारक, तीसरा करण कारक, चौथा संप्रदान कारक, पांचवा अपादान कारक और छठा अधिकरण कारक। संस्कृत में छह कारक होते हैं, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक और अधिकरण कारक। अब विभक्ति। विभक्ति क्या होती है? कारक व वचन के बोधक चिन्ह को संस्कृत में विभक्ति कहते हैं। कारक व वचन के बोधक चिन्ह को संस्कृत में विभक्ति कहते हैं। अब कारक चिन्ह क्या होते हैं वो आप आगे पढ़ेंगे। संस्कृत में सात विभक्तियां होती हैं। संस्कृत में सात विभक्तियां होती है। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी। संस्कृत में सात विभक्तियां होती है। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी। ध्यान रखें, संस्कृत में कारक तो होते हैं छह और विभक्तियां होती है सात। अब कर्ता के, हमने पहले कारक व वचन के, कारक व वचन के बोधक चिन्ह को संस्कृत में विभक्ति कहते हैं। तो कारक के चिन्ह तो कारक चिन्ह यहाँ पर दिए हुए हैं। कर्ता ने, यह है कारक चिन्ह, कारक, कारक चिन्ह और विभक्ति। नहीं कर्ता, कर्ता कारक के साथ ने चिन्ह का प्रयोग होगा, यानी कर्ता ने प्रथमा विभक्ति, कर्म कारक के साथ को, को चिन्ह का प्रयोग होगा, अर्थात कर्ता ने कर्म, कर्म को, कर्म को यानी द्वितीय विभक्ति। करण से या द्वारा, करण से या द्वारा, इसमें तृतीय विभक्ति का प्रयोग होगा। संप्रदान कारक के लिए, इसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होगा। अपादान कारक यानी अलग होना, इसमें पंचमी विभक्ति का प्रयोग होगा।
अब संबंध कारक संबंध कारक संस्कृत में नहीं होता है। संबंध कारक संस्कृत में नहीं होता है। इसकी कारक जो चिन्ह होंगे वो होंगे का, के, की। हिंदी में संबंध कारक होता है, लेकिन संस्कृत में संबंध कारक नहीं होता है। इसके हिंदी वाले जो चिन्ह होंगे वो होंगे का, के, की। और संबंध कारक में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। अधिकरण कारक अधिकरण कारक में, पर। इसके कारक जो चिन्ह होंगे वो होंगे में और पर। इसमें सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है। संबंध को संस्कृत में कारक नहीं माना गया है। संबंध कारक को संस्कृत में कारक नहीं माना गया है क्योंकि षष्ठी विभक्ति में क्रिया का सीधा क्रिया का सीधा या प्रत्यक्ष संबंध किसी वस्तु या संज्ञा से, संज्ञा या सर्वनाम से नहीं होता है। यानी इस जो षष्ठी विभक्ति में क्रिया का सीधा संबंध कर, किसी भी संज्ञा या सर्वनाम से नहीं होता है, इसलिए इसको कारक, संबंध को संस्कृत में कारक नहीं माना गया है। केवल इस कारण केवल षष्ठी विभक्ति ही मानी जाती है, कारक नहीं। इसलिए केवल संस्कृत में षष्ठी विभक्ति तो होती है, लेकिन संबंध कारक नहीं होता है, क्योंकि संबंध कारक में, संबंध कारक में किसी भी संज्ञा या सर्वनाम का सीधा संबंध क्रिया से नहीं होता है। और हम कारक उसे ही कहेंगे जहाँ पर जिसका सीधा संबंध क्रिया से हो, जिस भी वस्तु या सर्वनाम या संज्ञा या संज्ञा या सर्वनाम का सीधा संबंध जब कारक से होगा, क्रिया से होगा, जब भी वहाँ पर कारक होता है। लेकिन संबंध कारक में, संबंध संबंध कारक में सीधा संबंध क्रिया से, संज्ञा या सर्वनाम का सीधा संबंध क्रिया से न होने के कारण यहाँ पर कारक नहीं माना जाता है। संबोधन में भी प्रथमा विभक्ति का ही प्रयोग होता है, इस कारण संबोधन में भी अलग से कोई विभक्ति नहीं होती। संबोधन कारक में भी प्रथमा विभक्ति का ही प्रयोग होता है, इस कारण संबोधन में कोई अलग से विभक्ति नहीं होती है। कर्म कारक में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए, रामः खगम पश्यति, रामः खगम पश्यति। राम ने खगम यानी पक्ष, पक्षी को पश्यति यानी देखता है। राम पक्षी को देखता है, राम पक्षी को देखता है। अब यहाँ पर पक्षी को, को आ रहा है या को आ रहा है साथ में, पक्षी के साथ को का प्रयोग हो रहा है, इसका मतलब यहाँ पर कर्म कारक का, यहाँ पर कर्म कारक है, कर्म कारक है। राम तो कर्ता हो गया। अब राम क्या देखता है, राम क्या देखता है तो पश्यति क्रिया हो गई। अब क्या देखा राम ने, पक्षी को देखा। किसको देखा, पक्षी को देखा। तो यहाँ पर राम के द्वारा, राम के द्वारा देखने की क्रिया से पक्षी को देखने का कार्य संपन्न हो रहा है, अर्थात यहाँ पर कर्म कारक है। हम कर्म उसे ही कहेंगे जो व्यक्ति जब कर्ता क्रिया के द्वारा किसी कार्य को संपन्न करता है, क्रिया के द्वारा जब किसी कार्य को संपन्न करता है तो वहां पर वह कहलाता है कर्म कारक। अब राम देखने की क्रिया के द्वारा इस पक्षी को देखने का कार्य संपन्न कर रहा है, अर्थात यहाँ पर कर्म कारक है।
वाक्य में कर्ता से प्रश्न करने पर जो उत्तर मिलता है वही कर्म होता है। यानी हम जब हम राम क्या देखता है तो राम पक्षी को देखता है। तो वाक्य में कर्ता से प्रश्न करने पर जो उत्तर मिलता है वही कर्म होता है। उपयुक्त वाक्य में राम करता है, राम करता है अतः इससे प्रश्न किया गया, राम क्या देखता है? तो उत्तर मिलता है राम पक्षी या खग को देखता है, अर्थात पक्षी या खग कर्म है, पक्षी या खग कर्म है, क्योंकि राम क्या देखता है? तो राम पक्षी को देखता है, अर्थात जो देखने की क्रिया के द्वारा पक्षी को देखने का कार्य संपन्न हो रहा है, अर्थात यहाँ पर कर्म कारक हुआ। अब कर्म कारक में द्वितीय विभक्ति का ही प्रयोग होता है। अगला उदाहरण है प्रदीप पुस्तकम पठति। प्रदीप पुस्तकम पठति। प्रदीप कर्ता और पठति क्रिया। अब प्रदीप क्या कर रहा है? क्या कर, पढ़ने की क्रिया के द्वारा क्या कर रहा है? पुस्तक को पढ़ रहा है, पुस्तक को पढ़ रहा है। प्रदीप पुस्तक को पढ़ रहा है। तो यहाँ प्रदीप पढ़ने की क्रिया के द्वारा पुस्तक में से पढ़ रहा है, तो अर्थात पुस्तक में कर्म, पुस्तक कर्म कारक हुआ। पितामह खगौ पश्यति। पितामह खगौ पश्यति। पितामह यानी दादाजी, खग यानी दो पक्षियों को, पश्यति यानी देखते हैं, यानी दादाजी दो पक्षियों को देखते हैं। पितामह करता हुआ, खगौ कर्म है और पश्यति क्रिया हुई, पश्यति क्रिया हुई। अब रामा दादाजी देख, पश्यति क्रिया यानी देखने के द्वारा दो पक्षियों को देखते हैं, तो यहाँ देख खगो क्या हो गया? कर्म हो गया। मोहनः पाठम पठति। मोहनः पाठम पठति। मोहन पाठ पढ़ता है, तो मोहन करता है, पाठम कर्म है और पठति क्रिया है। नंदिनी गृहम गच्छति। नंदिनी गृहम गच्छति। नंदिनी कर्ता, गृहम कर्म और गच्छति क्रिया। अब नंदिनी गच्छति यानी जाने की क्रिया के द्वारा कहाँ पहुँच रही है? अपने घर पर पहुँच रही है, अपने घर जा रही है, तो जाने की जो क्रिया है उसके द्वारा घर पहुँचने का कार्य संपन्न हो रहा है, अर्थात घर, घर में कर्म कारक हुआ। कर्ता, कर्म और क्रिया। ताहा विशालान पर्वतान पश्यन्ति। ताहा यानी वे सब, विशाल यानी बहुत बड़े, पर्वतान यानी पर्वतों को, पश्यन्ति यानी देखते हैं। वे सब, वे सब बहुत विशाल पर्वतों को देखती हैं। एषा बालिका, एषा बालिका वाटिकां पश्यति। एषा बालिका वाटिकां पश्यति। यह बालिका वाटिका को देखती है, फुलवारी को देखती है। अब कुछ उदाहरण हैं जो बुक में से हैं, वो है रामः खगम पश्यति। राम पक्षी को देखता है। पितामह खगौ पश्यति। दादाजी दो पक्षियों को देखते हैं। नंदिनी खगान पश्यति। नंदिनी अनेक पक्षियों को देखती है। अब खग एक वचन, प्रथमा विभक्ति का एक वचन खगम।
खगौ, द्वितीय व्यक्ति का एक वचन हुआ क्या? खगम। द्वितीय व्यक्ति का द्विवचन है खगौ, और द्वितीय द्वितीय व्यक्ति का ही बहुवचन हो गया खगान। खगम खगो खगान, खगम खगो खगान। खगम यानी एक पक्षी को, खगम यानी दो पक्षियों को, खगान यानी बहुत सारे पक्षियों को। तो राम खगम पश्यति, राम पक्षी को देखता है। पितामह खगौ पश्यति, दादाजी दो पक्षियों को देखते हैं। नंदिनी खगान पश्यति, नंदिनी अनेक पक्षियों को देखती है। अगले हैं, आगे हैं। वंदना वंदना मालाम धारयति, वंदना मालाम धारयति। वंदना मालाम एक वंदना माला को धारण करती है, वंदना माला को धारण करती है या पहनती है। वंदना एक माला को पहनती है। महिला माले स्पृशति, महिला माले स्पृशति। एक महिला दो मालाओं को स्पर्श करती है, स्पर्श यानी टच करना। एक महिला दो मालाओं को टच करती है या स्पर्श करती है। बालिका बालिका मालाह गुम्पति, बालिका मालाह गुम्पति। बालिका अनेक मालाओं को गूंथती है या बनाती है। बालिका अनेक मालाओं को बनाती है या गूंथती है। अब यहाँ पर भी मालाम द्वितीय व्यक्ति का एक वचन, माले द्वितीय व्यक्ति का द्विवचन और मालाह द्वितीय व्यक्ति का बहुवचन, यानी मालाम माले मालाह, मालाम माले मालाह। आगे हैं शुकः फलम खादति। शुक यानी तोता, शुक यानी तोता, तोता यानी पैरोट। शुक शुक फल को खाता है यानी तोता फल को खाता है। फलम खादति यानी फल को खाता है। विजय दो फल खाता है। विजय विजयः फले खादति, विजय दो फल खाता है। उमा फलानि खादति, उमा फलानि खादति, उमा अनेक फल खाती है। तो यहाँ भी वही एक वचन, द्वितीय व्यक्ति का वचन फलम, द्वितीय व्यक्ति का द्विवचन फले और द्वितीय व्यक्ति का बहुवचन फलानी, फलम फले फलानी, फलम फले फलानी। अन्य अन्य एग्जाम्पल्स हो रहे हैं वो है रामः दुष्टम रावणम मारयति, रामः दुष्टम रावणम मारयति। राम दुष्ट रावण को मारते हैं। रामः दुष्टम रावणम मारयति, राम दुष्ट रावण को मारते हैं। दुष्टम इसका विशेषण हो गया और रावणम विशेष हो गया, ठीक है। तो विशेष और विशेषण आप जानते हैं। विशेष विशेष क्या होते हैं? जो भी संज्ञा या सर्वनाम होती है वो तो, तो कहलाते हैं विशेष, और उनके आगे जो भी शब्द आता है, जो भी उनकी विशेषता बताते हैं वो कहलाते हैं विशेषण। विशेषण यानी एडजेक्टिव।
रामः दुष्टम रावणम मारते, राम दुष्ट रावण को मारते हैं। सा कोमलाः कलिकाः स्पृशति, सा कोमलाः कलिकाः स्पृशति, वह कोमल कलियों को स्पर्श करती हैं। सा कोमलाः कलिकाः स्पृशति, वह कोमल कलियों को स्पर्श करती हैं। सुभाषः विशालं मंदिरं पश्यति, सुभाषः विशालं मंदिरं पश्यति, सुभाष विशाल मंदिर को देखता है। सुभाषः विशालम मंदिरम पश्यति, सुभाष विशाल मंदिर को देखता है, यानी सुभाष बहुत बड़े मंदिर को देखता, विशाल यानी बहुत बड़ा, सुभाष बहुत बड़े मंदिर को देखता है। गोपालः पवित्राणि पुस्तकानि पठति, गोपाल पवित्र पुस्तकों को पढ़ता है। गोपालः पवित्राणि पुस्तकानि पठति, गोपाल पवित्र पुस्तकों को पढ़ता है।